प्यारे बच्चों, आज हम लोग रिमझिम भाग पाँच, हिंदी के पाठ दस, एक दिन की बादशाहत नामक पाठ में आए हुए भाषा एवं व्याकरण संबंधी जानकारी प्राप्त करेंगे। आइए बच्चों, सबसे पहले बच्चों हम लोग एक दिन की बादशाहत नामक पाठ को पढ़ेंगे और इसमें से आए हुए कठिन शब्दों को चुनकर आगे लिखेंगे और उनका अर्थ जानेंगे। तो आइए बच्चों, देखते हैं इस पाठ में आए हुए नवीन शब्द। बच्चों, नवीन शब्द हैं आगे। मुसीबत। मुसीबत का मतलब होता है बच्चों समस्या। इकरार। इकरार का अर्थ होता है मान लेना। निहायत। निहायत का अर्थ होता है बिल्कुल। खिदमत। खिदमत का अर्थ होता है सेवा। तरकीबें। बच्चों, इसका अर्थ होता है उपाय। खिदमत में, बच्चों, इसका अर्थ होता है सेवा में। तकरार। तकरार का अर्थ होता है बच्चों झगड़ा। फौरन। फौरन का मतलब होता है तुरंत या जल्दी से। दरखास्त। दरखास्त का मतलब होता है बच्चों अर्जी। पाबंदी। पाबंदी का मतलब होता है रोक। हर्ज। हर्ज का अर्थ होता है बच्चों नुकसान। हुक्म। हुक्म का अर्थ होता है आदेश। बेबस। बेबस का अर्थ होता है बच्चों लाचार या बेसहारा। हुक्म। हुक्म का अर्थ है आदेश। गत। गत का मतलब होता है दशा। बच्चों, अगला शीर्षक है विलोम शब्द। इस पाठ में आए हुए कुछ शब्द और उनका विलोम। फौरन। फौरन का विलोम शब्द होता है बाद में। जल्दी। जल्दी का विलोम शब्द होता है देर। सफल का विलोम शब्द है असफल। पाबंदी का विलोम शब्द होगा छूट। इकरार। इकरार का विलोम शब्द होता है बच्चों इनकार। धमकाया। धमकाया का विलोम शब्द होगा प्यार किया। हर्ज। हर्ज का विलोम शब्द होगा बच्चों फायदा।
अगला शीर्षक है बच्चों, वचन बदल कर लिखो। आइए बच्चों, इसको देखते हैं। आंख। बच्चों, पहला शब्द है आंखें। आंखें का एक वचन होगा आंख। कपड़े। कपड़े बच्चों बहुवचन है और उसका एक वचन होगा कपड़ा। हाथ। हाथ का एक वचन होगा हाथ, क्योंकि बच्चों इसका बहुवचन और एक वचन एक ही होता है। रुपए का एक वचन होगा रुपया। घंटे का एक वचन शब्द होगा घंटा। चूजे का होगा चूजा। दोस्तों, दोस्तों का एक वचन बच्चों बनेगा दोस्त। बच्चों, अगला शीर्षक है पाठ में आए संज्ञा शब्द। बच्चों, इस पाठ को हम पढ़ेंगे और उसमें से आए हुए कुछ संज्ञा शब्दों को खोज कर लिखेंगे। तो आइए देखते हैं हम लोगों ने क्या खोजा है। सलीम, आरिफ, भाईजान, खान सामा, रसोई घर, कॉलेज, सिनेमा घर, गुसल खाना और आया। ये पाठ में आए हुए संज्ञा शब्द है। अगला शीर्षक है बच्चों क्रिया शब्द। पाठ में आए हुए क्रिया शब्द। सबसे पहले बच्चों जानते हैं क्रिया शब्द क्या होते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने, होने या स्थिति का पता चलता है उन्हें क्रिया कहते हैं। जैसे उधम मचाना, खाना बनाना, इंतजार करना, दांत मांजना, हाँक दे, हंस पड़ा, फिल्म देखना, ये बच्चों क्रिया शब्द हैं। विशेषण। पाठ में आए हुए कुछ विशेषण शब्द। इससे पहले हम यह जानकारी प्राप्त करेंगे कि विशेषण क्या होता है। बच्चों, संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे ताजा नाश्ता। बच्चों, नाश्ता कैसे है? ताजा है, ये उसकी विशेषता है। मैले कपड़े, कपड़े कैसे हैं? मैले हैं। तर माल, माल कैसा है? तर है। भारी साड़ी, साड़ी कैसी है? भारी है, उसकी विशेषता है। पांच रुपए। गंदे दांत, दांत कैसे हैं? गंदे हैं, ये उसकी विशेषता है। बेकार कपड़े। तो बच्चों, ये विशेषण शब्द हैं। आगे देखते हैं।
पाठ में आए हुए मुहावरे। आइए बच्चों देखते हैं, पाठ में कुछ मुहावरे शब्द आए हैं और उनको समझते हैं। मुसीबत में जान होना। बच्चों, मुसीबत में जान होना का मतलब होता है किसी परेशानी में फंसना। वाक्य प्रयोग होगा, सलीम और आरिफ की मुसीबत में जान थी। बच्चों, जब हम वाक्य बनाते हैं तो जिस शब्द का वाक्य बनाते हैं, वाक्य में उस शब्द का आना बहुत ही जरूरी है। जैसे मुसीबत में जान होना, वाक्य में आ गया कि सलीम और आरिफ की मुसीबत में जान थी। इस पर, इस प्रकार से बच्चों हमारा वाक्य सही बन जाता है। पंजे झाड़ के पीछे पड़ना। पंजे झाड़ के पीछे पड़ने का अर्थ होता है बच्चों बार बार तंग करना। वाक्य प्रयोग, आरिफ तो पंजे झाड़ के दादी के पीछे पड़ गया। आगे, आंखें निकालना, विस्मय होना, इसका मतलब होता है विस्मय होना। प्रयोग, राज के घर में छिपा खजाना देखकर मेरी आंखें निकल आईं। पांव पटकते चलना, बिना इच्छा के कार्य करना। वाक्य प्रयोग होगा बच्चों, बच्चों के कहने पर अब्बा पांव पटकते दफ्तर चले गए। खून का घूंट पीना, बुरी लगने वाली बात सह लेना। इसका वाक्य बनेगा बच्चों, अब्बा के समझाने पर दादी ने खून का घूंट पी लिया। बच्चों, अगला शीर्षक है वर्तनी सुधार। आगे दिए गए शब्दों को सही करके लिखना है। आइए बच्चों, मन पसंद, तो बच्चों इसका शुद्ध शब्द होगा मन पसंद। निवाला, निवाला का शुद्ध वर्तनी होगा निवाला। फौरन, फौरन का बच्चों शुद्ध वर्तनी का शब्द बनेगा फौरन। जबरदस्ती, बच्चों इसका वर्तनी के आधार पर शब्द बनेगा जबरदस्ती। पंक्ति, पंक्ति का बच्चों शुद्ध वर्तनी का शब्द है पंक्ति। दलान, दलान का शुद्ध शब्द है दालान। बिस्कुट, बिस्कुट का सही वर्तनी के आधार पर बनेगा बिस्कुट। बच्चों तो ये हमने आपको वर्तनी की जानकारी दी। आइए आगे देखते हैं।
बच्चों, अगला शीर्षक है बहुविकल्पीय प्रश्न। आइए बच्चों, आरिफ सलीम चलो फौरन सो जाओ किसने कहा? बच्चों, अम्मी ने कहा, दादी ने कहा, अब्बा ने कहा। इनमें जो सही उत्तर है उसको आप खोज करके लिखिए। हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है, ये बात, ये, ये वाक्य किसने कहा? अब्बू ने, अम्मी ने, दादी ने। बच्चों, आपने कहानी को पूरा पढ़ा है और जिसने कहा हो वो सोच करके आप समझ करके उत्तर लिखिए। बड़ों के सभी अधिकार छोटों को दे दिए जाएं, यह योजना किसने बनाई? आरिफ सलीम ने बनाई, अम्मी आपा ने बनाई, अब्बू दादी ने बनाई। तो बच्चों, इसका सही उत्तर खोज करके लिखिए। कोई जरूरत नहीं उधम मचाने की, यह वाक्य किसने कहा? अम्मी ने, अब्बू ने, आपा ने। बच्चों, जिसने कहा हो उसका उत्तर लिखिए। दादी नमाज के बाद खाती हैं काजू बादाम मुनक्का, दवाएं बादाम हरीरा, हरीरा काजू बादाम। बच्चों, अब आप लोग समझ गए होंगे, सही उत्तर लिखिए। अब्बा अपने दोस्तों को क्या सुना रहे थे? बच्चों, शायरी, कव्वाली, गजल। सही उत्तर खोज करके लिखिए। आरिफ के गाना गाने के साथ भाईजान क्या बजा रहे थे? तबला बजा रहे थे, ढोलक बजा रहे थे, गिटार बजा रहे थे। बच्चों, सही उत्तर का चयन कीजिए और लिखिए। अम्मी को गुसलखाने में जाते देखकर सब खाली जगह रोने लगे, हंसने लगे, बात करने लगे। बच्चों, सही उत्तर खोज कर लिखिए। कोई जरूरत नहीं फिल्म देखने की, इम्तिहान करीब है, ये बात किसने कही? आरिफ, सलीम, आपा। बच्चों, सही उत्तर का चयन कीजिए और लिखिए। किसने किससे कहा? जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अम्मी ने आपा से कहा, आरिफ ने अम्मी से कहा, अब्बू ने दादी से कहा। बच्चों, जो भी इनमें से सही उत्तर है उसको चयन कीजिए और लिखिए।
बच्चों, आपकी सुविधा के लिए मैंने उत्तर कुंजी बना दी है। पहले का अम्मी ने, दूसरे में दादी ने, तीसरे में अम्मी ने, चौथा अम्मी, पांचवें में दवाएँ। बादाम हरीरा। सिक्स में गज़ल, सेवन में तबला, एट में हंसने, नाइन में आरिफ और टेन में आरिफ ने अम्मी से। बच्चों, ये इनके सही उत्तर हैं। आप पहले अपने आप करेंगे, उसके बाद इन दिए हुए उत्तर कुंजी से आप मिलान कर लेंगे। बच्चों, क्रियापद को छांट कर लिखो। नीचे कुछ वाक्य दिए हुए हैं बच्चों, इनको पढ़ना है और इनमें से क्रियापद हमको छांट करके लिखना है। रोटी कैसे खाई जाएगी? तो क्रियापद क्या होगा बच्चों? खाना, खाई। पाँच रुपए तो देना देना। वह खून का घूंट पीकर रह गई, वे सचमुच शर्मिंदा हो गए। इन चारों वाक्यों में बच्चों, पहले में खाई, दूसरे में देना, तीसरे वाक्य में पीकर और चौथे वाक्य में शर्मिंदा क्रियापद हैं। अगला शीर्षक है बच्चों, कल्पना करके लिखो। आइए देखते हैं। यदि तुम्हें एक दिन के लिए स्कूल का प्रिंसिपल बना दिया जाए तो तुम क्या क्या करोगे? बच्चों, ये आपके ऊपर आधारित है। आप सोचिए कि यदि आपको एक दिन स्कूल की जिम्मेदारी सौंप दी जाए तो आप क्या क्या कार्य करेंगे। आप अपने विचार लिखिए। बच्चों, अंत में आपके लिए रचनात्मक कार्य। बादशाहत क्या होती है, इस पर अपने विचार लिखो। बच्चों, आपने लेसन को पढ़ा, पाठ को समझना, समझा होगा और उसी प्रकार से यदि आपको एक दिन की बादशाहत घर के दे दी जाए तो आप क्या क्या कार्य करेंगे, इस पर आप अपने विचार लिखिए। बच्चों, बस आज इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों, आप अपने सुझाव अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखें और ये वीडियो आपको कैसी लगी। बच्चों, वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इससे अगली वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाएगी। बस आज इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।